दोस्तों, suzlon energy की बात करें, स्टॉक ने आज बहुत ही ज़बरदस्त मजबूती दिखाई है, क्योंकि बाजार में बहुत बड़ी गिरावट हुई है, निफ्टी एनर्जी में भी गिरावट थी, उसके बावजूद भी यहाँ पे suzlon energy के स्टॉक ने पॉजिटिव क्लोजिंग दी है और इसके पीछे वजह है बड़े फंड हाउस की जम के खरीदारी। पिछले कई दिनों के बाद आज बहुत बड़ी बडी डील हुई है और इस डील के माध्यम से आज काफ़ी बड़ी खरीदारी की गई है suzlon energy में, जो इशारा है कि आने वाले समय में सुजलॉन में एक बहुत बड़ी तेज़ी आ सकती है। यहाँ पे विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी को लेकर बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। लेटेस्ट आंकड़े निकल कर आए जो बहुत ज़्यादा चौंकाने वाले हैं। कितना अचीव किया है विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी ने नवंबर महीने तक, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। साथ में नया हमारा बजट आने वाला है, बजट को लेकर यहाँ पे विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी या पूरे एनर्जी सेक्टर की क्या यहाँ पे अपेक्षा है, क्या वो चाहते हैं गवर्नमेंट से, क्या बेनिफिट मिलना चाहिए, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि आज बहुत ही भारी वॉल्यूम में कामकाज हुआ। पिछले कई दिनों के बाद आज बहुत ही ज़बरदस्त वॉल्यूम, जो इशारा है कि अब आने वाले समय में सुजलॉन में हमें बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो क्या इस समय में suzlon energy में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर निचले लेवल से अगर खरीदारी की तो प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए? क्या है आगे की suzlon energy की रणनीति, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो आज बीएसई सेंसेक्स में हमने 61,799 के स्तर पे क्लोजिंग देखी है, जहां पे हमने 878 पॉइंट की बड़ी गिरावट देखी है, यानी 1.40% गिरा हमारा बाजार। सबसे बड़ी बात यह है कि शुरुआत तो थोड़ी सी गिरावट के साथ हुई थी बाजार की, लेकिन जैसे जैसे दिन बढ़ा आगे गिरावट बढ़ती गई, लगातार गिरावट हुई और काफ़ी बड़ी गिरावट। इसके पीछे वजह है प्रॉफिट बुकिंग भी, और दूसरी तरफ वजह है ग्लोबल रीजन। यूएस फेड ने जो प्राइस हाइक किया उसका नतीजा देखने को मिला कि जितने ग्लोबल बाजार है वहाँ पे गिरावट देखने को मिली, थोड़े से सेंटिमेंट बिगड़ते हुए दिखाई दिए, लोगों ने यहाँ पे अपनी प्रॉफिट बुकिंग की और इसी वजह से हमें दबाव देखने को मिला। निफ्टी एनर्जी की बात करें तो यहाँ पे 26,489 के स्तर पे क्लोजिंग दी है, जहाँ पे 158 पॉइंट की गिरावट थी, यानी 0.60% गिरा निफ्टी एनर्जी भी। तो निफ्टी एनर्जी में भी गिरावट थी, लेकिन उतनी गिरावट नहीं थी जितने दूसरे सेक्टर में हुई है। तो यहाँ पे सुजलॉन में हमने काफ़ी तेज़ी देखी आज। यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्टॉक की शुरुआत 10.80 पर हुई, यानी निगेटिव शुरुआत हुई, क्योंकि कल की क्लोजिंग 10.90 की थी। उसके बाद में कुछ दबाव देखने को मिला, कुछ प्रॉफिट बुकिंग की वजह से स्टॉक 10.65 तक लो में चला गया, लेकिन उसके बाद में फिर से ज़बरदस्त खरीदारी का जो दौर शुरू हुआ, 11.25 का हमने इंट्राडे में हाई देखा है और अंत में क्लोजिंग 10.95 पर रही, जहाँ पे हमने 0.46% की तेज़ी देखी है। तो एक तरफ तो बाजार में लगभग 800 पॉइंट के ऊपर की गिरावट थी, उसके बावजूद भी आधा परसेंट की तेज़ी काफ़ी मायने रखती है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो पिछले पाँच दिन के हिसाब से देखें स्टॉक में हमने 11% की अच्छी खासी तेज़ी देख ली है। स्टॉक काफ़ी मजबूत लग रहा है और वॉल्यूम में आज बहुत ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई है।
आप देख सकते हो पिछले एक महीने पहले इसका 19 करोड़ का वॉल्यूम था, 7 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी, जो वन वीक के हिसाब से देखें तो वॉल्यूम बढ़ के 25 करोड़ तक पहुंच गया और डिलीवरी बेस काम 8 करोड़ तक चला गया। अब कल की ही बात करें तो वॉल्यूम सीधा 41 करोड़ तक पहुंच गया और डिलीवरी बेस काम 15 करोड़ के आसपास हुआ। लेकिन आज, आज हमने इंट्राडे में वॉल्यूम में बहुत बढ़ोतरी देखी, यानी 55 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, बहुत ही ज़बरदस्त और पिछले एक महीने में सबसे शानदार वॉल्यूम। और ये ग्राफ लगातार बढ़ रहा है। आप देख सकते हो कि कहीं पर भी आपको गिरावट दिखाई नहीं दे रही, इसका मतलब लोगों की एक्टिविटीज बढ़ने लगी है। आने वाले समय डेफिनेटली यहाँ पे बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में सुजलॉन नंबर 2 पे था। अब यहाँ पे देख सकते हो कि जैसे हमारा बजट 2023 आने वाला है तो एनर्जी सेक्टर की भी काफ़ी डिमांड है जो सरकार से वो पूरा करवाना चाहती है। यहाँ पे बजट में सबसे बड़ी डिमांड है रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर की कि पेट्रोल को जीएसटी के अंदर लाया जाए, इसके अलावा टैक्स में एग्जम्पशन दिया जाए। और सबसे बड़ी बात है कि सरकार से ये डिमांड की गई है कि पेट्रोल को पूरी तरह से जीएसटी के अंदर लाया जाए, जिससे उनको बेनिफिट मिले इंडस्ट्रीज़ को। इसके अलावा अगर आप देखें तो पावर इंडस्ट्रीज है वो चाहती है कि specify business under section 35 AD के तहत उनको भी लिया जाए, जिससे उनको 100% कैपिटल एक्सपेंडिचर का बेनिफिट मिल पाए। इसके अलावा विंड टर्बाइंस के लिए पीएलआई स्कीम लागू की जाए, उसके तहत उसको बेनिफिट दिया जाए, यानी जिस तरह से पीएलआई स्कीम का इस समय फ़ायदा होना चाहिए वो अभी तक मिल नहीं पा रहा है, तो विंड टर्बाइन सेक्टर के लिए इस समय सरकार की तरफ से एक बड़ी अलग से पीएलआई स्कीम लॉन्च करनी चाहिए। इसके अलावा कार्बन क्रेडिट्स मिलना चाहिए कंपनी को। इसके अलावा इंडस्ट्री चाहते हैं कि रिन्यूएबल एनर्जी के माध्यम से जो यहाँ पे जो सेल किया जाता है एनर्जी का, उसके ऊपर टैक्स बेनिफिट मिलना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा डिमांड है इंडस्ट्रीज़ की, स्पेशली आप देखें तो उनको टैक्स में राहत चाहिए, कार्बन क्रेडिट उनको मिलना चाहिए। इसके अलावा आप देख सकते हो कि वो चाहते हैं कि पीएलआई स्कीम का बेनिफिट भी मिले और स्पेशल स्कीम उनके लिए लॉन्च की जाए। तो ये बहुत सारी डिमांड है जो चाहते हैं कि इस बार पूरी की जाए इस बजट के दौरान यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के लिए। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। नवंबर तक यहाँ पे सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी के आंकड़े निकल कर आ चुके हैं, जहाँ पे सोलर एनर्जी में 342 मेगावाट का ईयर ऑन बेसिस पे डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। विंड एनर्जी ने थोड़ी सी मामूली सी बढ़त दिखाई है। सोलर एनर्जी की बात करें तो यहाँ पे नवंबर महीने तक 12 गीगावाट की एडिशन कैपेसिटी अचीव कर ली है और यहाँ पे विंड एनर्जी की बात करें तो उसने 2 गीगावाट की नई एक्स्ट्रा एडिशनल कैपेसिटी अचीव की है 11 महीने के अंदर, यानी नवंबर महीने तक। नवंबर मंथ की बात करें तो मात्र सोलर एनर्जी 342.09 मेगावाट ही ऐड की गई है। इसके अलावा विंड एनर्जी की बात करें तो 51.3 मेगावाट की विंड एनर्जी का इंस्टॉलेशन हुआ है नवंबर महीने के दौरान। तो पूरे नवंबर महीने में 342.09 मेगावाट की विंड सोलर एनर्जी की कैपेसिटी को इंस्टॉल किया गया, जबकि अक्टूबर की बात करें तो यहाँ पे 810.37 मेगावाट की कैपेसिटी इंस्टॉल की गई थी। तो इस हिसाब से 81% का डिक्लाइन देखने को मिल रहा है अक्टूबर महीने के सामने नवंबर महीने में। विंड एनर्जी की बात करें तो इस बार 51.3 मेगावाट की कैपेसिटी इंस्टॉल की गई है नवंबर महीने में, जबकि अक्टूबर महीने में ये 177.9 मेगावाट के आसपास थी। तो यहाँ पर भी आपको डिक्लाइन देखने को मिलेगा नवंबर महीने में।
जो करीब 110 परसेंट के आसपास है। अब इस ग्राफ से आप अच्छे से समझ पाएंगे, जिसमें मंथ के हिसाब से दिया गया है, जो 2022 है उसका कलर आपको ग्रीन दिखाई देगा और फाइनेंशियल ईयर 2021 का कलर येलो दिखाई देगा विंड एनर्जी के लिए। तो ये आप देख सकते हो कि जो कैपेसिटी है इस बार अगर आप देखें तो नवंबर महीने में यहाँ पे जो पिछली बार थी उससे थोड़ी सी स्लाइटली आपको बढ़ती हुई दिखाई देगी, क्योंकि ये जो ग्रीन कलर है ये थोड़ा सा आपको ज़्यादा दिखाई देगा। अक्टूबर महीने में काफ़ी बड़ा अचीवमेंट किया है विंड एनर्जी ने, जहाँ पे आपको ग्रीन कलर बहुत ज़्यादा होता हुआ दिखाई देगा। और अगर हम बात करें सितंबर मंथ की तो यहाँ पे तो बहुत ही बड़ा उछाल है इस बार, यानी कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा इंस्टॉल की गई, येलो कलर बहुत कम है। इसका मतलब 2021 के मुकाबले 2021 में काफ़ी बड़ी कैपेसिटी इंस्टॉल की गई है। उसके बाद अगर हम अगस्त महीने की बात करें तो अगस्त महीने में भी आपको यहाँ पे विंड एनर्जी सेक्टर में एक बड़ा उछाल आता हुआ दिखाई देगा, यानी जो ग्रीन कलर है वो काफ़ी बड़ा है। जुलाई महीने में लगभग सेम रहा, आपको देख सकते हो आंकड़ा ग्रीन और येलो कलर एक जैसा ही रहा है। जून की बात करें तो फिर से आपको कैपेसिटी बढ़ती हुई दिखाई देगी इस साल की। और मई महीने में तो आप देख सकते हो कि बहुत ही ज़बरदस्त आपको सिर्फ ग्रीन कलर दिखाई देगा, यानी जो कैपेसिटी इंस्टॉल की गई है 2022 की वो काफ़ी बड़ी है मुकाबले पिछले साल के। और अप्रैल की भी बात करें तो लगभग एक जैसी है पिछले साल के मुकाबले। और अगर हम मार्च की बात करें तो मार्च महीने में जो इंस्टॉल कैपेसिटी है वो काफ़ी कम रही है पिछले बार के मुकाबले, येलो कलर आपको बड़ा दिखाई देगा। अब फरवरी महीने में आपको यहाँ पे देख सकते हो कि ग्रीन कलर बहुत कम दिखाई देगा, इसका मतलब इंस्टॉल कैपेसिटी काफ़ी कम रही है इस बार। और जनवरी में भी वही हाल है यहाँ पे। तो ये आप समझ सकते हो कि जो सबसे अच्छा महीना रहा है वो सितंबर महीना रहा है, जहाँ पे विंड एनर्जी सेक्टर में काफ़ी बड़ा उछाल देखने को मिला है और बाकी ओवरऑल काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। तो विंड एनर्जी सेक्टर ने सोलर एनर्जी से अच्छा काम किया इस बार। अब हम उन बडी डील की तरफ चलेंगे जिसकी वजह से आज हमने तेजी देखी है। तो आप देख सकते हो बाजार खुलते ही नौ बजकर सत्रह मिनट पर टेन पॉइंट नाइन जीरो की प्राइस से thirty seven lakh forty one thousand शेयरों की बहुत बड़ी खरीदारी हुई। उसके बाद उसी समय नौ बजकर सत्रह मिनट पर टेन पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से thirty seven lakh ninety eight thousand शेयरों की एक और बड़ी खरीदारी हुई। फिर नौ बजकर उन्नीस मिनट पर इलेवन की प्राइस से fifty three lakh twenty three thousand शेयरों की बम्पर बड़ी खरीदारी की गई। फिर नौ बजकर इक्कीस मिनट पर इलेवन पॉइंट जीरो फाइव की प्राइस से thirty four lakh eighty one thousand शेयरों की एक और बहुत ही बड़ी शानदार खरीदारी की गई। फिर नौ बजकर तेईस मिनट पर इलेवन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से thirty three lakh forty seven thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और की गई। उसके बाद नौ बजकर पच्चीस मिनट पर इलेवन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से ही thirty two lakh ten thousand शेयरों की एक और बड़ी खरीदारी की गई। फिर नौ बजकर छब्बीस मिनट पर इलेवन पॉइंट वन फाइव की प्राइस से forty one lakh forty two thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी की गई। उसके बाद नौ बजकर तैंतीस मिनट पर इलेवन की प्राइस से ही thirty eight lakh sixty thousand शेयरों की एक और बड़ी शानदार खरीदारी की गई। तो ये सुबह सुबह की खरीदारी है जिसमें जम के खरीदारी की गई और काफ़ी बड़े फंड हाउस ने यहाँ पे एक भारी मात्रा में खरीदारी की गई। इसका मतलब आने वाले समय डेफिनेटली तेजी बनेगी। फिर आप देख सकते हो दो बजकर दो मिनट पर इलेवन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से थर्टी लाख शेयरों की एक और बड़ी खरीदारी हुई। फिर दो बजकर उनचालीस मिनट पर इलेवन की प्राइस से थर्टी लाख शेयरों की एक और बड़ी खरीदारी की गई। फिर दो बजकर अड़तालीस मिनट पर इलेवन की प्राइस से thirty six lakh ninety nine thousand शेयरों की एक और बड़ी खरीदारी की गई। तो ये आप समझ ही सकते हो कि आज बड़े फंड हाउस ने पिछले कई दिनों के मुकाबले बड़ी खरीदारी की। इसका मतलब ये है कि आने वाले समय सुजलॉन में एक शानदार तेजी आ सकती है। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके इस समय आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। आने वाले समय आपको सुजलॉन बहुत ही शानदार रिटर्न दे सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.